नमस्का दोसों स्वागत आपका आपके अपने सुपूइभुrs चनल एक्जाम गुरू टिप्जिप्स अंटिक्स में दोस्तों आज हम स्टेटिक जिखे का वीडियो नमर 8 करने वाले हैं स्टेटिक जिखे का आठवा वीडियो 15 जिसामबर हमारा टारगेट है इस्टेटिक जी के 46 टॉपिक का हमारा पीडियेफ है जिसको हम वीडियो के मादम से फ्री और कॉस्ट वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं पूरे टॉपिक को हम कराएंगे और ये आटवा वीडियो है और इसमें हम भारत के प्रमुख बाद यानि कि डैम्स के बारे में आपने सुना होगा आखे डैम्स की जिरुवत क्यों पड़ी और डैम्स से क्या-क्या यूज क्या होते हैं और भारत के सबसे बड़े बाद, दुनिया का सबसे बड़े बाद, ये प्रस्न पूछे जाते हैं सर एक्जामों में, ठीक है, इनहीं कौन करेंगे जो इंपोर्टेंट होंगे आपके एक्जाम के परपस से, 15 से मैक्सिमम 15 मिनट का वीडियो होगा, उसको भी हम करेंगे, और साथ में कुछ अक्ष्टा चीजों कौन देखेंगे, चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, इसके मत करिए का बहुत इंपोर्टेंट है, और जो लोग अभी अभी जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल का एकन क्लिक कर लेना, यू तो चलिए यहाँ पे, अगर जो आप हमसे कुछ भी पूछना चाहते हो, कोई भी डाउट होता है किसी भी टॉपिक को लेके, तो हमें फॉलो कर सकते हैं, हमारा इस्टाग्राम एंडल है, जामगुरु सधीरवन, इस पे फॉलो कर सकते हैं, वाट्सप गूरुप पे भी ए तो सबसे इंपोर्टन में यहाँ पे बताना चाहता हूँ, यह बाद जो सब्दाया, यानि कि डैम्स, इसको आखिर बनाने की जरूरत ही क्यों पड़ी, क्यों बनाने की जरूरत पड़ी, तो आपको यहाँ पे पता होगा, पहले बहुत से गाउँ ऐसे होते थे, जहाँ प पे वो बाद बनाते थे, तो कह सकते हैं, हम सिचाही के लिए भी इसको इकठा करते हैं, फिर क्या करते हैं, फिर बिजली की जरूरत पड़ी, फिर बिजली भी बनाने के लिए यहाँ पे हम डैम्स को बनाते हैं, ठीक है, बाद को बनाते हैं, एक और चीज, डैम्स दो प्र वार क्या होता है mechanical energy को electrical energy में convert करना तो यहां पर गोवेगी तो बिजली बन जाएगी एक तो गया नदी बहते हुए नदी पर हम डैम बना देते हैं एक तो होगिया हम पानी को इकठा करके बारिस के पानी को पर में पानी को इकठा करके हम पानी को उचाई से गिरा कर टर्माइ आपको ठीक है अब यहाँ पर पीडियाप में क्या लिखाम पढ़ लेते हैं बाद एक अवरोध है अवरोध मतलाब बाद बनाने के लिए पानी को तो रोखोगे तो उसे को बोला अवरोध है जो जल को बहने से रोखता है और एक जलासा बनाने में मदद करता है इससे बंद बाद हो गया एक तो चाप बाद हो गया हम तो पढ़ा देंगे आपको लेकिन रिवीजन कैसे करोगे रिवीजन करोगे आप पीडियाफ से रिवीजन करोगे आप अपने खुद के नोट से पीडियाफ नहीं लेते हो तो कोई बात नहीं लेते हो तो कोई बात नहीं हमने बोला, दुनिया के dams को हम नहीं पढ़ेंगे, हम भारत के बादों को पढ़ेंगे, लेकिन हम दुनिया का सबसे बड़ी जल्विदुत जो परियुजना उसको हम छोड़ नहीं सकते, क्योंकि यह आपके लिए example में important हो सकता है, यह आपके लिए important हो सकता है, इसलिए हम नहीं छोड़ेंगे, तो दुनिया की सबसे बड़ी जल्विदुत परियुजना आपसे पूछा जाए example में, तो आप आखमूंद के लगा देना, three gorgeous dam, यह काम कौन कर सकता है, यह काम चाइना के अलावा और कौन कर सकता है, तो चाइना में बना है, दुनिया का सबसे बड़ी जल्विदुत परियुजना, नाम है three gorgeous dam, बात करें, चीन की सबसे लंबी नदी, यांगजी नदी पर बना है, यांगजी नदी पर बना है, दुनिया का सबसे बड़ी जल्विदुत परियुजना, चीन में, यांगजी न तो अलग बात है लेकिन ये जो बाद है बाद है ये कितना बिजली पैदा करता है तो 22,500 मेगा वाट बहुत बढ़ा ठीक है बहुत ज्यादा 22,500 मेगा वाट बिजली ये उत्पन करता ये पैदा करता है अभी कुछ दिन पहले ये ख़वा निकल के आए थी कि ये बाद मेजर्स होते है वो नुकसान भी कर सकता आसपास के गाओ के लिए भी नुकसान आप पानी को एकठा करके रखतो सकते हो लेकिन माल लेजिए कहीं से कुछ भी फाल्ट हो जाता तो वो पानी जाएगा कहां आसपास के लोगों को ये तो प्रभावित करेगा तो ये सारी चाइना के यांगजी नदी पर हो वो ही प्रांत में अब इस बात को बनाने में कुल 18 साल लग गयते ध्यान रखेगा इतना बड़ा है कि 18 साल लग गया तो इंडिया में तो कम से कम तो 100 साल तो लगेंगे ही इंडिया में जो ये बात बना होता प्रोजेक्ट आता तो 100 साल लगेंगे क्योंकि आपको पता है इंडिया में एक साल का कोई प्रोजेक्ट होता तो वह भी 10 साल लग जाते हैं ठीक है तो चाइना में 18 साल लग गया तो सोच सकते हैं और इसका निर्माल 1994 में शुरू हुआ था और 2012 में बनकर तैयार हुआ था और 32 टर्माइन को इसमें ल देख लिया त्री गॉर्जिस ड्यांप ठीक अब आते हैं भारत में भारत में सबसे पहले हम टेरी बात देखेंगे टेरी से अक्सर प्रस्ट पूछे जाते हैं अमलब पीडियाप से हम सारा देख लेंगे लेकिन कुछ इंपोर्टेंट है दो तीन इसको हम देख लेते पह जो भी उचाई मापीजाती है वो समुद्र तल से मापीजाती है समुद्र सल से टेरी बात की उचाई 260 मिटर है और यह भारत का सबसे उचा बार खेलेर हो गया कहां पर है उत्तराकंड पह है किस नदी पर वरा है थीक भागी रथी नदी है अब यह वह आप देख सकते हैं यह भागी रथी नदी है ठीक है यह तो रोड टायंसोंट के लिए है ठोड़ा सा मना आ टर्वाइन गूमेगी तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी वनेगी उसका मुप्योग कर लेंगे ठीक समझ में आया कोई दिक्कत नहीं टेरी बाद भारत का सबसे उचा बाद उचाई दो सो साथ मीटर कहा है उत्राकंड में है और यहां पर घंगा और भागी रथी के संगम पर वर आहीं भी खाए भिलांगना निदी जिसको बोलते हैं और यहां पर मैंने क्या प्मिण बताया आपको भारत का सबसे उच्छा विशाल का यह भी ध्यानरुट यह और टिहरी जो बाध है ना दुनिया का आठवा सबसे बड़ा बाध है ये आपको ध्यार रखना है उपयोग कहा होता है सिचाई में बिजली पैदा करने में यह तो गए टिहरी बाद की बात अब हम आते हैं सरदार सरोवरबाद, सरदार सरोवरबाद की बाकरे संकलपना 1960 में पंडि सरदार वल्ला बाई पटेल ने रखती थी, ठीक है, ये महत्व कांची परियोजना थी सरदार वल्ला बाई पटेल की और जवाहर लाल लालो ने इसको मूर्त रूप देने का प्रयास किया था, 1960 में, लेकिन 1960 में भारत, 1947 में आपको आजाद हुआ था, उसके बाद कई सारे प्रोजेक्ट पर काम करना था, लेकिन बीच में ये सारे काम करने के लिए पैसे की जबुरत पड़ती है, और पैसा कौन देता है, वर्ल्ड बैक, लेकिन बीच में बहुत सारे कंट् थी, ठीक है, तो सर्दार वलाबाई पटेल की मैं तो कांची पर्यूजना थी, सर्दार, सरोवरवांद, अभी आपने देखाऊगा, करेंट में, नरेंदर मोदी जी ने इसका उधाटन किया, अब आप सोचो, 1960 में कोई प्रोजेक्ट यहाँ पर संकलपना की गई, और यहा प्रकार का गुरुत तुबाद है, कहां पे है सर्दार सरोवरबाद, नर्मना नदी पर बनाया है, ठीक है, गुजरात के नौ गाम के पास इस्थित है, तो सर्दार सरोवरबाद, कहां पे है, किस स्टेट में है, गुजरात में है, किस नदी पर है, नर्मना नदी पर है, कि गुजरात मदपदेश महाराष्ट और राजस्थान ठीक क्लियर आगे कुछ देख ले ठीक है आप यहाँ पर चीज़े पढ़ लीजेगा नर्मदा दक्षर पश्ची मालवा पठार के बाद एक लंबे गार्ज का निर्माण करती है इस गार्ज का विस्तार गुजरात तक है जहां सर्दार सरुवरबाद का निर्माण किया गया है अब सर्दार सरुवरबाद ये तो हो गया और यहाँ पर देखें यहाँ पर 1980 के आसपा स्वेस्ट बैंक से साहता से देखो, 1960 में संकलपा लगी गई, 1980 में वर्ल्ल बैंक से जब लोन मिला तो इस पर काम प्रारम हुआ और आपने कुछ टाइम पहले आपने सुना होगा नर्मदा रजी को लेकर नर्मदा बचाओ आंदोलन प्रारम हुआ था तो लोगों कोई समस्या हो जाती है लोगों कोई प्रोब्लम सो जाती है अगर जो ये भूमी अदिगार अपनी समस्ती होंगे अब कहीं पर भी डैम बनाये जा रहा है तो आसपास के लोगों को थोड़ा सा डर मन में बैढ जाता है कि डैम बना रहा है पानी को रोका जाएगा भूमी लिया जाएगा ये किया जाएगा तो इससे हो सकता है नदी को भी नुकसान हो हमको भी नुकसान हो मालोग डैम का कुछ खत्रा हो गया तो इससे लोगों की चिंकता है बढ़ जाती इसकाल यहाँ वे नर्मता बचाओं आंदोलान प्रारंब हुआ था तो यह हो गया सरदार सरोवर बात के बारे में ठीक यहाप है हम हीराकुण बात की बात करें उडिसा में है और क्या इंपोर्टेंट है किस नदी पर है महा नदी पर यह जाना तर पूछा जाता है किस नदी पर है महा नदी पर है हीराकुण बात ठीक है और क्या इंपोर्टेंट है भारत का सबसे लंबा बाद है ठीक भारत का सबसे यह फिगर देख सकते हैं यह फिगर देख सकते हैं यह लंबाई की बात करें तो 26 किलो मेटर लगभग इसकी कुल लंबाई है 25.8 किलो मेटर धाना के लगभग ही राकूंड जील एस्टिया की सबसे बड़ी मानों निर्मी जील है इसको भी आपको धान रख रहा है उडिसा मे है महा नदी पर एक प्रगार का बात है ठीक आगे चलें चलें परमीशन है आपकी समझ में आ रहा है याद हो रहा है कमेंट करके बता देना नहीं सब्सक्राइब कर देना वीडियो पसंद है शेयर कर देना प्रियो कोई दिक्कत नहीं कि पूरे टॉपिक ओम देखेंगे ठ कि एक और चीज में बताने चाहता हूं यहा थोड़ा सा लिख लिजेगा जय कहां यहां पिम्ता रहेता हूं u2 में नहीं है ठीक है मैं यहां पे बताता हूं यहां प्लिख लिजयेगा अगर जो नोट सेबर रहे हो डिक कहां गया मैं यहाँ पर बताता हूँ आप लिक लिजेगा ठीक है यह सबसे पुराना बाद पूछे सबसे पुराना बाद ठीक है पुराना बाद तो कला नहीं बाद कला नहीं बाद कला नहीं टैम सबसे पुराना टैम है तमिल नाडू में इस्तित है तमिल नाडू पर इस्तित है और कावेरी नदी पर ठीक है कावेरी नदी पर कला नहीं बाद सबसे पुराना कावेरी नदी पर है और किसने बनवाया था चोल मंस के राजाओने बनवाया था तो कला नहीं बाद सबसे पुराना बाद है और तमिल नाडू में कावेरी नदी प बाद है और यह देख लिजीघा 2400 मेगावाट बीजली पैदा करता है कि सरदार सरोवरबाद के बारे में मैंने बात की यह भारत का सबसे बड़ा और दुनिया का सबसे बड़ा बाद यह बनाया गया था यह सरदार सरौवरबाद और गुजरात के वलोधरा जिलहे में स्थित है ध्यानने केगा सदार ये नर्वनदा नदीपर और यहां पर दुनिया का सबसे लंबे पादों में हिराकुणबाद है जो उडिशा के संबलपूर में है लंबापाद नहीं दुनिया का देगे उसमें आता है ठीक है महा नदीपर की बात करें ये जो सागा का पर गौविंद व'll बंत सागर यह जो बाद नुख नर्मबूर बना है को हैं पृत्सागर बाद की बात करें चंद्रब्रवाज नदीमरीसीत है चंद अल्ली में ये आपका Lecture ौटवाद की बात करें वीतव उत्तर व्कुर região met पर श्तित्ह ठीपि जग कनाहर बाद की यह आपका कनाहर नदी करें स है जोन वद्र में देखए आप एक तो गोविंद वल्लपन सागर है और आपका एक है इसे और कनाहर नदी पर हाए आपका slut बाद और और गुह वोलपपन सागर की वाद कर यह नीय हन नदे पर है। जासी में परिच्चाबाद है बेतवान नदे पर और माताटिला बाद यह भी आपका बेतवान नदे पर है दोनों जासी में है। हम आते हैं अगे। अब हम अपने PDF पे आते हैं, इसमें जल्दी जल्दी देख लेते हैं, कहां पे कौन-कौन से बाद हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं टेहरी बाद की, टेहरी बाद जैसा कि मैंने बताया है, भारत का सबसे उचा बाद, 260 मीटर उचा है, और भागी नदी नदी पर ठीक, ठीक, परताब नगह उत्तराकंड में, भांगणाबाद की बात करें, तो भांगणा जो बाद है, सतलज नदी पर है, बिलाजपूर हीमानचल पर इसमें, अकसर यहां से पूछा जाता है, कि नदी पर इस्तित है, कहां पर इस्तित है, सर्दार सरोवरबाद, आपका नर्मदा नदी पर है, आपका राजपीपला कुजरात में, देखो, इस्ते बाहर कुछ भी नहीं आएगा, डैम से प्रस्न आता है, तो इस्ते बाहर कुछ भी नहीं आएगा, लिखके रख लो, याद कर लो, आज आएगा, प्रस्न भाज जाएगा आपका, घबरानी की जो केरल में पढ़ता है, ये पेरिया नदी पर है, पेरिया नदी पर इडुकी बाद है, केरल में, राम गंगा डैम के बारे में हमने बात किया, राम गंगा नदी पर है, उत्राखण में, कोहिना बाद, बहुत इंपोर्टन, कोहिना नदी पर है, महरास्ट में, महरास्ट में क मैथानबाद की बात करें, बढ़ाकन नदी, बढ़ाकन नदी पर बनाएं, यह जालकन में है, रंजी स्तांगरबाद, आपका रावी नदी पर है, पंजाब में, बगलिहार बात की बात करें, बगलिहार डिले में, जो चेनाब नदी पर बनाएं, रामबार, जम्मु कस्मीर म कि बात करें चिहाई डेंडे वोर राथी नदी पर बनांए य advad our और यहां पे नगी बात जो पर बिहार में तो यह बार तेजी से हमीरिजन करते हैं तेजी से दिब्धारी बात आखेगा उत्राकंड में आता है ठीक है भांगला बाद की बात करें लख्वार्बाद की बात करें यमना नदी पर है या आपका उत्राकंड में इडुक की बाद पेडिया नदी केरल में रांगंगाबाद ठीक नदी उत्राकण। कोईनाबाद के बाद करें आल्माठी बाद करें ये कृषित म Влад कि बाद करें काईरे नदी नदी मुन पर पंजाब में बगलीयार डैम की बाद करें चेनाब नदी पर है यह आपका जंगी नदी अब आपका बिहार में तो आसा है आपको ये वीडियो समझ में आए हो कि सारे टॉप भी अच्छे लगे होंगे थोड़ा टाइम लगा तो मज़ा आया अच्छा लगा तो इंस्टा पर फॉलो कर लेना टेलिग्राम लूप जरूर जोन करना विजिट करना वेबसाइट फॉर प्र करनी लो प्रोपना ग्याओ तो को को बween।ग्स्टाइबस Ciao! कुल एथ जचूण साथिक हैं लांकर फॉलो एALचे वांकर बहां लागा Но जूबस्टास याना अजusan वेगरारक हो अबबसाओ जोग्वेसे छिभेघ।